आइए बच्चों, अब हम संस्था के कार्य भी देख लेते हैं। संस्थाओं के क्या-क्या कार्य हैं। संस्था की उत्पत्ति और विकास के इतिहास को तो हमने समझ ही लिया। अब सामाजिक संस्थाओं के अनेक कार्य हैं। संस्थाएँ मानव की आवश्यकता की पूर्ति के साधन हैं। ये परिवर्तन में सहायक, संस्कृति की वाहक, सामाजिक नियंत्रण में साधन, व्यवहारों के अनुरूपता और परिस्थिति और भूमिका निर्धारण करती हैं और अनेक कार्य भी करती हैं। इनके कुछ महत्वपूर्ण कार्य इस प्रकार होते हैं बच्चों। पहला है आवश्यकताओं की पूर्ति के साधन। संस्थाएँ मानवीय आवश्यकताओं की पूर्ति के महत्वपूर्ण साधन हैं। संस्थाएँ आवश्यकता की पूर्ति करने के समाज द्वारा मान्यता प्राप्त साधन हैं। समाज के सदस्य प्रत्येक व्यक्ति से यह अपेक्षा करते हैं कि वह संस्थागत साधनों द्वारा ही अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति करें और समाज की व्यवस्था में संतुलन बनाए रखें। अगर संस्थाओं का गहनता से अध्ययन और अवलोकन करें तो हम यह पाएँगे कि संस्थाएँ आवश्यकताओं की पूर्ति के सरल, सादा और अत्यंत उपयोगी साधन हैं जो समाज में वर्षों से प्रचलित हैं। दूसरा है व्यवहारों में एकरूपता। संस्थाएँ कार्य प्रणाली की, जिनका समाज के सदस्यों को पालन करना होता है, समान परिस्थितियों, आवश्यकताओं, समस्याओं, कठिनाइयों आदि की संस्थाएँ व्यक्ति को एक से तरीके प्रदान करती हैं जिनके द्वारा वह व्यवहार करें। इस प्रकार संस्थाएँ समाज के व्यक्तियों में समानता, एकरूपता और अनुरूपता बनाए रखती हैं। इससे उनके यांत्रिक या जैविकीय एकता बनी रहती है। संस्थाएँ जो हैं वो समाज में नियंत्रण का कार्य भी करती हैं, यानी सामाजिक नियंत्रण करती हैं। समाज की एकता, संतुलन और निरंतरता के लिए आवश्यक है कि व्यक्ति के अपेक्षित व्यवहार और वास्तविक व्यवहार में अंतर कम से कम हो। संस्था, सामाजिक संस्थाएँ व्यक्ति के व्यवहार को नियंत्रित करती हैं। संस्थाएँ सामाजिक नियंत्रण का एक प्रमुख और प्रभावशाली साधन है। आदिम और ग्रामीण समाजों में संस्थाएँ ही सामाजिक नियंत्रण करती हैं। धर्म, परिवार, जाति, ये सब संस्था ही तो हैं बच्चों जो समाज को नियंत्रित और निर्देशित करती हैं और इनका संचालन भी करती हैं। फिर संस्थाएँ जो हैं परिस्थिति और भूमिका का भी निर्धारण करती हैं। समाज की आवश्यकताओं को पूर्ण करने के लिए आवश्यक है कि श्रम, समाज में श्रम विभाजन और उसका स्तरीकरण हो। व्यक्तियों की परिस्थिति, पद और भूमिका निश्चित हो। बच्चों, यहाँ मैं आपको बता दूँ, परिस्थिति और भूमिका एक हमारे प्रथम पेपर में एक पाठ भी है। इसे हम विस्तृत रूप में आगे पढ़ेंगे। तो व्यक्तियों की परिस्थिति और भूमिका निश्चित हो या इसका निर्धारण भी कौन करती हैं? संस्थाएँ करती हैं। सभी समाजों में संपूर्ण कार्य संस्थाएँ करती हैं। संस्थाएँ सामाजिक सामाजिक विभेदीकरण और स्तरीकरण का कार्य करती हैं। इनके द्वारा व्यक्ति स्वयं का पद और कार्य दोनों को स्पष्ट रूप से प्राप्त करता है और उनके अनुसार अपने कार्य करता है, उनके अनुसार अधिकारों का उपयोग करता है। परिवार में पति, पत्नी, पिता, पुत्र, माता, पुत्र, भाई, बहन आदि का अपना एक पद होता है और उस पद के अनुसार वे भूमिकाएँ निभाते हैं। समाज में के स्तर पर जाति व्यवस्था, वर्ग व्यवस्था, जागीरदारी प्रथा विभिन्न समूहों की परिस्थिति और भूमिका प्रदान करती है। संस्था का यह कार्य सामाजिक व्यवस्था के लिए विशेष महत्वपूर्ण होता है। समाज, संस्था सामाजिक और संस्कृति का हस्तांतरण भी करती हैं। संस्कृति का हस्तांतरण यानी बच्चों, संस्कृति सबसे पहले मैं यहाँ बता दूँ संस्कृति यानी क्या? संस्कृति सीखा हुआ व्यवहार होता है है ना? तो संस्कृति का हस्तांतरण भी संस्थाएँ करती हैं। समाज और संस्कृति के बने रहने के लिए यह आवश्यक है बच्चों कि इसके गुणों, ज्ञान, आविष्कार आदि का एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को हस्तांतरण हो। सामाजिक संस्थाएँ ये कार्य सदियों से करती आ रही हैं। संस्थाएँ ही संस्कृति की प्रभावशाली वाहक हैं, जो संस्कृति का लेन देन प्रसार प्रचार करती हैं। संस्थाएँ संस्कृति की रक्षा तथा हस्तांतरण एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी, एक समाज से दूसरे समाज को करती हैं, है ना। रीति रिवाज अभी मैंने आपको बताया था कि दीपावली कैसे मनाना और होली कैसे मनाना और शिवरात्रि कैसे मनाना, ईद कैसे मनाना, है ना। ये सब संस्थाओं के द्वारा ही हमें आ, सिखाया जाता है। अलग अलग ईद भी अलग अलग होती है, बकरीद अलग तरह से मनाई जाती है, मीठी ईद अलग तरह से मनाई जाती है। तो संस्थाओं के द्वारा ही विभिन्न तरह के जो त्यौहार है, विभिन्न विभिन्न तरह की जो कार्य प्रणाली है वो स्थापित की गई हैं। संस्थाओं का जो एक और कार्य है वो है मार्गदर्शन करने का, गाइडेंस करने का। संस्थाएँ व्यक्ति, समूह और समाज का मार्गदर्शन करती हैं। व्यक्ति को कब, कहाँ, कैसे और क्या करना है, इसका संस्था कदम कदम पर मार्गदर्शन करती है। जाति व्यवस्था प्रत्येक जाति के व्यक्तियों को सदस्यता, व्यवसाय, खान पान, शिक्षा, विवाह, परिस्थिति आदि सब कुछ व्यक्ति के जन्म के साथ ही निश्चित कर दिया करती है। उसे हर पल तथा प्रत्येक परिस्थिति में संस्थाएँ मार्गदर्शित करती रहती हैं। इसी प्रकार जीवन के प्रत्येक क्षेत्र से संबंधित संस्थाएँ व्यक्ति और समूह का मार्गदर्शन करती हैं। संस्था का यह एक महत्वपूर्ण और विशेष कार्य है। चलते चलते बच्चों, हम समुदाय और संस्था में अंतर भी समझ लें। समुदाय अभी हमने पढ़ा है ना बच्चों, तो समुदाय और संस्था में, संस्था हम आज पढ़ रहे हैं, तो समूह, समुदाय और संस्था में क्या अंतर है यह भी चलते चलते देख लेते हैं।
तो जो बिंदु हैं इनको इनमें अंतर करने के उन बिंदुओं को बोलती हूँ और फिर उनमें अंतर आपको समझाती हूँ। तो पहला बिंदु जो है वो है सदस्यता। व्यक्ति समुदाय का सदस्य होता है है ना, वह यह व्यक्तियों का समूह होता है और व्यक्ति संस्था का सदस्य नहीं होता। यानी व्यक्ति समुदाय का सदस्य तो होता है। याद आया बच्चों आपको, समुदाय यानी भूभाग, एक निश्चित भूभाग है ना, और विशिष्ट नाम, ये सब याद आया ना आपको। तो व्यक्ति समुदाय का सदस्य होता है पर व्यक्ति संस्था का सदस्य नहीं होता, क्योंकि संस्थाएँ कार्य प्रणाली हैं, किसी भी कार्य को करने के तरीके हैं, इसलिए व्यक्ति संस्था का सदस्य नहीं होता। अगर दूसरा बिंदु लें तो वो है समूह। समुदाय व्यक्तियों का समूह होता है, जबकि संस्था में ऐसा कुछ नहीं है। फिर निश्चित भूभाग, अभी ही मैंने आपको बताया, समुदाय का अपना निश्चित भूभाग होता है, जबकि संस्था का कोई निश्चित भूभाग नहीं होता है। मूर्तता, दिखाई देना, समुदाय दिखाई देता है किस रूप में? निश्चित भूभाग में। झालावाड़ कहाँ है? दिखाई देगा, झालावाड़ की सीमाओं के अंतर्गत झालावाड़ है, है ना। इसी तरह जो है राजस्थान कहाँ है? तो राजस्थान की अपनी सीमा है, उस सीमा के अंदर रहने वाले सब लोग उस समुदाय के सदस्य कहलाएंगे। तो समुदाय जो है व्यक्तियों का समूह होता है और निश्चित भूभाग में रहता है, इस कारण वह हमें दिखाई देता है। जबकि संस्थाएं अमूर्त होती हैं, कार्यप्रणाली हैं, इसलिए वह अमूर्त होती हैं। फिर समुदाय की अपनी कार्यप्रणाली नहीं होती, जबकि संस्थाओं की कार्यप्रणाली होती है, है ना। समुदाय का अपना कोई विशिष्ट उद्देश्य नहीं होता, जबकि संस्था का अपना विशिष्ट विशिष्ट उद्देश्य होता है। समुदाय साध्य होता है, जबकि संस्था साध्य नहीं होती। समुदाय में अनेक संस्थाएं हो सकती हैं एक समुदाय में, है ना, लेकिन संस्था समुदाय की एक साधन है, कार्य प्रणाली है। तो इस तरह हम देखते हैं कि समुदाय और संस्था में अंतर होता है।